नमस्कार, मैं हूँ दीपाली राणा। आप देख रहे हैं your money personal finance से जुड़ा हमारा स्पेशल शो जो हर रोज हम आपके लिए लेकर आते हैं ताकि आपकी मदद कर सके पोर्टफोलियो को बेहतर बनाने में। आपके पास कोई भी क्वेश्चन है अपने पर्सनल फाइनेंसेस से जुड़ा हुआ, पोर्टफोलियो क्रिएट करना चाहते हैं, ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, गोल्स को कैसे पूरा करें, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, तमाम तरीके के सवाल your money करता है एड्रेस। आप अपने सवाल हमें लिख भेजिए। Seven zero four five two two zero triple zero हमारा व्हाट्सएप नंबर है। Your money at the rate N W eighteen dot com email I D है। फेसबुक ट्विटर पर ये शो आप लाइव देख सकते हैं। हैशटैग askawaazyourmoney लिखकर अपने सवाल भी भेज सकते हैं। आज आपकी सभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए मनी फ्रंट के को फाउंडर और सीईओ मोहित गांग हमारे साथ मौजूद हैं। मोहित नमस्कार, स्वागत है आपका। और सवाल जवाब के सिलसिले को शुरू करें उससे पहले बात करेंगे कि अगर आप बिगनर हैं या ऑलरेडी आपने इन्वेस्टमेंट्स की हुई हैं लेकिन कंफ्यूज होते हैं इतनी सारी कैटेगरीज के बीच में कि किन कैटेगरीज को ऑप्ट करना चाहिए, तो कौन सी वो खास बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है कोई भी म्यूचुअल फंड कैटेगरी को ऑप्ट करते हुए, उन बातों को समझते हैं। और क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पर ही निर्भर करता है कि आप कौन सा फंड ऑप्ट कर रहे हैं। तो मोहित बताइए किन बातों को ध्यान में रखें before selecting a particular mutual fund category.
जी, बहुत बहुत धन्यवाद दीपाली जी शो में बुलाने के लिए। तो देखिए, अगर जब भी कोई निवेशक अपना निवेश का प्रक्रिया को शुरू करते हैं तो उससे पहले उन्हें कुछ चीजें निर्धारित करनी पड़ेंगी और उसमें सबसे बड़ी चीज है कि आपके फाइनेंशियल गोल्स यानी आपके फाइनेंशियल लक्ष्य क्या है, आप किस लिए आप पैसे को इकट्ठा करना चाहते हैं। तो इसमें अमूमन बहुत सारे गोल्स होते हैं, पर जो सबसे बड़ा गोल होता है वो होता है retirement का, कि मुझे अपने रिटायर्ड लाइफ के लिए जब कमाई थोड़ी कम हो जाएगी या पूरी तरह से बंद हो जाएगी, उसके लिए मुझे संसाधन जुटा, जुटाने हैं और उसके लिए मुझे एक बड़ी धनराशि इकट्ठी करनी पड़ेगी। इसके अलावा भी बहुत गोल हो सकते हैं, बच्चों की शादी के, बच्चों की पढ़ाई के, घर खरीदने के या कुछ भी। जो आपके लक्ष्य है आप पहले उन्हें निर्धारित करिए, उसे लिखिए, अच्छे से समझिए कि उसमें उनकी समय अवधि, उनका टाइम टेनर कितना है। जो retirement का गोल है, अगर आज आपकी उम्र 40 साल की है तो वो retirement का गोल आपसे 20 साल दूर है। अगर आज आपके बच्चों की एज 10 साल की है तो उनकी शादी का गोल जो है वो 15 साल या 20 साल दूर है, जो भी है। तो आप उस समय अवधि को लिखिए हर गोल के सामने कि ये गोल जो है वो आपसे कितना दूर है। तो सबसे पहली बात, गोल डिसाइड करिए। दूसरी बात, आप समय अवधि डिसाइड करिए। और तीसरी बात, आप ये जानिए और ये समझिए कि आपकी रिस्क लेने की क्षमता क्या है, आप कितना जोखिम ले सकते हैं अपनी पूंजी के साथ में। क्या आपकी कोई इमरजेंसी रिक्वायरमेंट्स आ सकती हैं, क्या आपके सर पर बहुत सारी लाइबिलिटीज हैं, बहुत सारे खर्चे हैं, क्या आपकी ई एम आईज हैं। तो वो सब देख के आप ये निर्धारित करिए कि आप कितना पैसा एलोकेट कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट्स के लिए। और उससे भी ज्यादा आपको ये निर्धारित करना होगा कि आप कितना पैसा इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स में लगा सकते हैं, क्योंकि इक्विटी इन्वेस्टमेंट या इक्विटी निवेश ऐसी चीज है दीपाली जी जहाँ पर आपको बहुत ज्यादा जोखिम होता है, जहाँ वोलेटिलिटी होती है, जहाँ मार्केट का उतार चढ़ाव होता है, आपकी जो रकम या जो पूंजी आपने लगाई है उसमें आप नेगेटिव भी देख सकते हैं। पर ऐसा माना जाता है कि अगर आप लंबी अवधि के लिए निवेश कर रहे हैं तो फिर आपके अच्छे रिटर्न्स भी यहाँ पर बनते हैं। तो जब आपने अपनी समय अवधि निर्धारित कर ली है, आपने ये निर्धारित कर लिया है कि आपके गोल्स क्या हैं, फिर आपने ये भी डिसाइड कर लिया कि मैं कितना रिस्क लेना चाहता हूँ अपनी पूंजी के साथ में, मैं किस तरह की वोलेटिलिटी झेल सकता हूँ। जब आपने ये तीनों चीजें अच्छी तरह से डिसाइड कर ली, उसके बाद में आपका एक एसेट एलोकेशन बनता है, यानी कि आपके पोर्टफोलियो में कितना इक्विटी होना चाहिए, कितना डेट होगा, कितने दूसरे एसेट्स यानी कमोडिटीज या रियल एस्टेट या कुछ भी अगर आपको सेफ एसेट्स लेने हैं तो वो कितने होने चाहिए, कितनी मात्रा में, कितने परसेंटेज प्रपोर्शन में होने चाहिए। ये सारी चीजें आपको अपनी निवेश की प्रक्रिया शुरू करने से पहले निर्धारित करनी होगी। जब ये पूरा एसेट एलोकेशन बन जाए, उसके बाद में आता है स्कीम सिलेक्शन का दौर और स्कीम सिलेक्शन का क्राइटेरिया। दीपाली जी।
ओके, तो यहाँ पर आपको देखिए दो तीन चार इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। आपका इन्वेस्टमेंट गोल क्या है, कितना टाइम आप दे सकते हैं, आपका रिस्क टेकिंग कैपेसिटी कितनी है, ये सब बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं किसी भी इन्वेस्टमेंट से पहले, उनको आप ध्यान में रखिए और तब आप म्यूचुअल फंड कैटेगरी को ऑप्ट कीजिए। लेकिन इसके अलावा अगर हम म्यूचुअल फंड स्कीम कोई भी व्यूअर ऑप्ट कर रहा है, इन्वेस्टर ऑप्ट कर रहा है, तो किन बातों का ख्याल रखना है, आ, क्योंकि यहाँ भी बहुत सारी चीज़ों का रोल प्ले होता है, फिर चाहे वो फंड परफॉर्मेंस हो, एएमसी की परफॉर्मेंस कैसी रही उस पर्टिकुलर फंड हाउस की, वो ये तमाम बातें भी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो किस तरीके की चीज़ों पर गौर करना है अगर कोई म्यूचुअल फंड स्कीम ऑप्ट करते करने से पहले?
जी, तो देखिए स्टेप नंबर वन जो था वो हमने अच्छी तरह से डिस्कस कर लिया कि आप अपने एसेट एलोकेशन तक कैसे पहुँचते हैं। जब आप अपने एसेट एलोकेशन पर आ गए हैं तो इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भूमिका रहती है इक्विटी की, कि आप कितनी मात्रा में इक्विटी का एलोकेशन अपने पोर्टफोलियो में करना चाहते हैं और उस मात्रा में आप किन स्कीम्स का सिलेक्शन करना चाहते हैं, किन कैटेगरीज का सिलेक्शन करना चाहते हैं, राइट। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे पैरामीटर्स देखने होते हैं। आ, आ, बहुत छोटी समय अवधि में मैं पूरे पैरामीटर्स कवर नहीं कर पाऊँगा, बट जो मुख्य पैरामीटर्स हैं, जो मुख्य मापदंड क्राइटेरियाज हैं, उसे मैं बताता हूं। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि आप जिस कैटेगरी की स्कीम लेना चाहते हैं, मान लीजिए आप लार्ज कैप कैटेगरी का की स्कीम सेलेक्ट कर रहे हैं, तो स्कीम का प्रदर्शन कैसा रहा है, उसके रिटर्न्स कैसे रहे हैं, ट्रेलिंग रिटर्न्स और रोलिंग रिटर्न्स, ये दोनों ही आप देखिए और कंपेयर करिए उन रिटर्न्स को उनके पीयर ग्रुप के साथ में, यानी कि लार्ज कैप कैटेगरी की दूसरी स्कीम्स के साथ में, और उनके बेंचमार्क के साथ में। यानी अगर लार्ज कैप कैटेगरी का बेंचमार्क है निफ्टी 50 इंडेक्स या फिर निफ्टी 100 इंडेक्स, तो उस इंडेक्स के कंपैरेटिवली उस स्कीम ने कैसा प्रदर्शन किया है पिछले एक साल में, दो साल में, तीन साल में, पाँच साल में। जितनी लंबी अवधि को आप कंपेयर करेंगे उतना ही ज्यादा अच्छा आप स्कीम का सिलेक्शन कर पाएँगे।
तो पहला फिल्टर तो हो गया ये स्कीम के परफॉर्मेंस का, यहाँ पर आपने कुछ अच्छी स्कीम सेलेक्ट कर ली। उसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है कि फंड मैनेजर कौन है। बिकॉज देखिए होता क्या है कि स्कीम जो है वो फंड मैनेजर की काबिलियत, उनके हुनर पर पूरी तरह से निर्भर करती है, उसका प्रदर्शन पूरी तरह से निर्भर करता है। तो एक अच्छा फंड मैनेजर बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो अच्छे फंड मैनेजर के लिए आपको फंड मैनेजर का ट्रैक रिकॉर्ड देखना होगा, उन्होंने कहाँ पर किन फंड्स के साथ में काम किया है, वो कितना एयूएम संभालते हैं इंडस्ट्री में, उनका पूरा अनुभव क्या है, उन्होंने खराब समय में मार्केट की डाउन साइकिल्स में कैसा प्रदर्शन किया है, ये सारी चीजें आपको देखनी होगी। उसके साथ जैसा कि आपने कहा कि एएमसी की स्टैंडिंग क्या है, क्या वो बिल्कुल नई एएमसी है, क्या एएमसी के पास में काफी अच्छा एयूएम है, एएमसी का मैनेजमेंट कैसा है, कितना पुराना है, कितना नामचीन है, ये सब आप देखिए। उसके बाद में जब आपने फंड मैनेजर और एएमसी के मापदंड को भी देख लिया है, तब आप आइए और आप देखिए कि फंड का जो आप स्कीम सेलेक्ट कर रहे हैं उसका एक्सपेंस रेशियो क्या है, उसमें एग्जिट लोड्स क्या है। वो ऐसा तो नहीं हो रहा कि जो आप स्कीम सेलेक्ट कर रहे हैं उसमें बहुत हाई एक्सपेंस रेशियो दे रहे हैं। तो स्कीम के एक्सपेंस रेशियो जो है वो उनके एयूएम पे निर्धारित होते हैं, इसमें सेबी के स्लैब्स अप्लाई करते हैं। पर यहाँ पर आप देखिए कि आप बहुत ज्यादा खर्चा नहीं कर रहे हैं किसी भी स्कीम को लेने के लिए, तो एक्सपेंस रेशियो देखिए और ये देखिए कि एग्जिट लोड क्या है स्कीम का, उसे भी आप ध्यान में रखिए। उसके बाद स्कीम के कुछ सॉफ्ट फैक्टर्स होते हैं दीपाली जी, जैसे कि स्कीम में सेक्टोरल एलोकेशन क्या है, कंपनी कॉन्सेंट्रेशन क्या है। ऐसा तो नहीं है कि कुछ थोड़े से सेक्टर्स या थोड़ी सी कंपनीज में बहुत ज्यादा एलोकेशन कर रखा है, बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन है। या फिर आप ये चेक करिए कि स्कीम का लिक्विडिटी कैसा है, कि खराब समय में अगर मुझे स्कीम से निकलना पड़े या स्कीम को कुछ स्टॉक्स बेचने पड़े तो ऐसा तो नहीं है कि वो स्कीम्स में इतने छोटे नाम हैं कि उन्हें बेचने जाएं तो मार्केट में उन्हें ठीक भाव ना मिले, यानी बिड आस्क स्प्रेड क्या है, लिक्विडिटी पोजीशन क्या है। तो ये सारे फैक्टर्स आपको देखने होंगे। इन सारे फैक्टर्स को एक वेटेजेस देने के बाद में आप अच्छे से किसी भी स्कीम का किसी भी कैटेगरी में सिलेक्शन कर सकते हैं। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और लंबी प्रक्रिया है, मैंने काफी शॉर्ट में से समझाया है, बट आपको इन सारे ही फैक्टर्स, इसके अलावा आप चाहें तो रिस्क रेशियोज भी देख सकते हैं कि कितनी वोलेटिलिटी रहती है स्कीम में, क्या उसके अल्फा जनरेशन क्या रहा है स्कीम का, या फिर रिस्क रेशियोज कैसे हैं, तो वो सब भी आप चाहें तो देख सकते हैं। बट ये मेन मेन फैक्टर्स हैं, अगर इन पे ध्यान देंगे तो जरूर से जरूर आप एक अच्छी स्कीम का, अच्छी कैटेगरी का सिलेक्शन कर पाएंगे अपने एक लंबे अवधि के पोर्टफोलियो के लिए।
ओके, अच्छा मोहित, आपने बहुत इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर बताई कि जब आप कोई भी कैटेगरी ऑप्ट कर रहे हैं तो किन बातों का ख्याल रखना है। लेकिन एक चीज़ और आपसे समझना चाहेंगे, आमतौर पे हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की बात करते हैं, लेकिन अगर कोई लॉन्ग टर्म विजन के साथ पोर्टफोलियो क्रिएट कर भी रहा है तो आइडियली कितने टाइम में अपने पोर्टफोलियो को रिव्यू करना चाहिए? क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जिस फंड्स की परफॉर्मेंस की हम बात कर रहे हैं, जो आज परफॉर्मेंस है वो अगले पाँच साल तक एज इट इज रहे। तो आइडियली कितने समय में अपने पोर्टफोलियो पर गौर करना चाहिए अगर हम रिव्यू की बात करें तो?
जी देखिए दीपाली जी, जहाँ तक रिव्यू की बात है, यानी आपको अपने स्कीम्स को रेगुलरली मॉनिटर करना है, वो तो आपको क्वार्टरली या हाफ ईयरली करना ही चाहिए कि उसमें क्या चल रहा है, कैसा उसका परफॉर्मेंस है। पर जहाँ तक उसके रीबैलेंसिंग का सवाल है कि मुझे अपने एलोकेशंस चेंज करने हैं, डेट से इक्विटी में शिफ्ट करना है या इक्विटी की कैटेगरीज में लार्ज कैप कम करना है, मिड कैप बढ़ाना है, स्मॉल कैप कम करना है, फ्लेक्सी कैप बढ़ाना है, जो रीबैलेंसिंग की प्रक्रिया है वो आपको साल में एक ही बार करनी चाहिए। मुझे लगता है कि उसे बार-बार नहीं करना चाहिए। इसके कुछ मुख्य कारण है। सबसे पहली बात यह कि इक्विटी जो एसेट क्लास है वो एक साल से कम अगर आप रिडीम करते हैं या बेचते हैं तो उस पर short term capital gains tax लगता है और उसमें काफी जगह आपको एग्जिट लोड भी देना पड़ता है। तो मिनिमम होल्डिंग पीरियड जो है वो आपको एक साल तो रखना ही है। इनफैक्ट इक्विटी की जब बात करते हैं तो हम ये बोलते हैं कि आप कम से कम पांच साल के ऊपर का होल्डिंग पीरियड रखिए ताकि आप अच्छे से समझ पाए कि उस फंड का प्रदर्शन कैसा रहा है। तो जो रीबैलेंसिंग की प्रक्रिया है वो मिनिमम एक साल में एक ही बार होनी चाहिए और एक साल में भी बहुत ज्यादा बदलाव नहीं करने चाहिए। आप छोटा-मोटा ट्वीकिंग कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में, पर जो बड़े बदलाव हैं आपको एक लंबी अवधि के मुआयने के बाद, यानी कम से कम तीन साल के पीरियड के बाद ही आपको कुछ बड़े चेंजेस करने चाहिए, स्कीम के बदलाव करने चाहिए। तब तक आप ये नहीं कह सकते स्पष्ट रूप से कि कौन सी स्कीम अच्छा कर रही है और कौन सी नहीं कर रही है। पर जहाँ तक पोर्टफोलियो के मॉनिटरिंग का सवाल है, यानी आप जब उसे कैसे, कितनी फ्रीक्वेंसी में आपको उसको देखना है, परखना है, जांचना है, उसकी परफॉर्मेंस को मेजर करना है, तो वो एटलीस्ट क्वार्टरली या हाफ ईयरली होनी ही चाहिए। तो रीबैलेंसिंग मिनिमम एक साल एंड मॉनिटरिंग एवरी क्वार्टर या फिर छह महीने में।
ओके, चलिए, तो ये राय दी गई है आपको पोर्टफोलियो के पर्सपेक्टिव से कि किस तरीके की स्ट्रैटेजी आपकी होनी चाहिए। अब करते हैं सवाल जवाब के सिलसिले को शुरू, और सवाल जवाब के सिलसिले को शुरू करने से पहले कुछ फंड्स भी पूछ लेते हैं जो कि आइडेंटिफाई किए हैं मोहित ने। मोहित, कुछ नेम्स भी सजेस्ट करना चाहेंगे क्या?
जी, तो दीपाली जी, जहाँ हमने स्कीम सिलेक्शन और कैटेगरी सिलेक्शन की बात की, तो मुझे लगता है किसी भी अच्छे सुदृढ़ पोर्टफोलियो के लिए आपको सारी कैटेगरीज शामिल करनी चाहिए। सबसे जरूरी है लार्ज कैप कैटेगरी। यहाँ पर आप एक पैसिव इंडेक्स फंड का चुनाव कर सकते हैं, तो Pru ICICI Nifty fifty index fund large cap category के लिए। उसके बाद आप फ्लेक्सी कैप या मल्टी कैप कैटेगरी या डाइवर्सिफाइड कैटेगरी जिसे हम कहते हैं, वहाँ पर आप एक फंड का चुनाव कर सकते हैं। फ्लेक्सी कैप में पराग पारिख फ्लेक्सी कैप, इसमें थोड़ा सा आपको इंटरनेशनल एलोकेशन भी मिल जाता है और टैक्सेशन जो है वो आपका इंडियन इक्विटी फंड के हिसाब से लगता है, तो आपको बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स मिल रहा है स्कीम के जरिए। तो फ्लेक्सी कैप में आप पराग पारिख फ्लेक्सी कैप का चुनाव कर सकते हैं। मिड कैप में काफी स्कीम्स ने बेहतरीन प्रदर्शन दिया है। यहाँ पर मुझे एडलवाइज मिड कैप स्कीम काफी अच्छी लगती है। इसका एयूएम थोड़ा मैनेजेबल साइज का है और स्कीम का प्रदर्शन भी बहुत शानदार रहा है। तो Edelweiss mid cap fund mid cap category में और स्मॉल कैप कैटेगरी में टाटा स्मॉल कैप फंड अगर आप एसआईपी करना चाहते हैं, यहाँ पर लमसम निवेश बंद है, तो अगर लमसम निवेश करना चाहें तो प्रू आईसीआईसीआई स्मॉल कैप ले सकते हैं, बट टाटा स्मॉल कैप इसलिए क्योंकि इनका एयूएम जो है इन्होंने काफी कंट्रोल में रखा है और फंड को लॉक कर दिया है लमसम इन्वेस्टमेंट्स के लिए, तो एयूएम बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा है और मैनेजेबल लिमिट्स में और फंड का प्रदर्शन भी काफी अच्छा रहा है। तो ये मेरी चार पिक्स रहेंगी, चार अलग-अलग कैटेगरीज में।
तो ये रहे चार top four funds, ICICI Pru Nifty fifty index, Parag Parikh flexi cap, Edelweiss mid cap और टाटा स्मॉल कैप। चलिए अब फटाफट से सवाल जवाब के सिलसिले को शुरू करते हैं और सवाल पूछने के लिए कृणाल मुंबई से मौजूद है। कृणाल नमस्कार, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ जी नमस्कार। जी मेरे ट्वेंटी वन थाउजेंड के एस I P चालू है और मेरा करंटली पोर्टफोलियो वैल्यू है तीन लाख रुपए।
ओके।
और मेरा टारगेट है कि नेक्स्ट दस साल में मुझे वन सी आर अचीव करना है।
ओके,
तो based on that please review करें मेरा पोर्टफोलियो, अगर कोई चेंजेस करना चाहिए तो एडवाइस करें।
तो बताइए, इक्कीस हजार की एसआईपी, तीन लाख के पोर्टफोलियो की वैल्यू है, दस साल का जो इनका टारगेट है वो है वन करोड़ का। और जैसे इन्होंने मेंशन किया, इनके पास जो फंड्स हैं फिलहाल उसमें Parag Parikh flexi cap, Canara Robeco flexi cap शामिल है, टाटा डिजिटल भी फंड है इनके पास, फाइव थाउजेंड ईच है। बाकी तीन फंड्स है जिसमें Mirae asset large and mid cap है, साथ ही Sundaram large and mid cap two thousand per month और Axis E L S S tax saver में भी टू थाउजेंड पर मंथ है। बताइए इनके फंड चॉइसेस और इनके गोल पर आपकी राय।
जी, तो कृणाल जी देखिए, जहाँ तक आपके लक्ष्य का सवाल है, आ, कुछ नंबर्स मैंने निकाल के रखे हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। जो आपका तीन लाख का कॉर्पस है वो बढ़कर कुछ नौ लाख के करीब पहुँच जाएगा। दस साल की समय अवधि ले रहा हूँ और मैं यहाँ पर बारह परसेंट का रिटर्न अज्यूम कर रहा हूँ इक्विटीज से। आपकी करीब इक्कीस हजार रुपए की एसआईपी चल रही है अभी, वो करीब अड़तालीस लाख उनपचास लाख के आसपास आपका कॉर्पस हो जाएगा दस साल में। अगेन बारह परसेंट का मैं अजम्पशन ले रहा हूँ, तो जो आपका टोटल कॉर्पस है वो करीब सत्तावन अट्ठावन लाख के आसपास पहुंचेगा दस साल में। अब जो आपका लक्ष्य है एक करोड़ का, वो थोड़ा दूर है आपके कॉर्पस से। यहाँ पर मैंने रेट बारह परसेंट का ही अज्यूम करा है। अगर मार्केट अच्छे रिटर्न देते हैं तो आप शायद जल्दी भी पहुँच जाएँगे अपने लक्ष्य की तरफ। पर इसका रामबाण तरीका यही रहेगा कुणाल जी कि आप अपने एसआईपी की रकम को थोड़ा बढ़ाइए। अगर आप उसे चालीस हजार पे ले जा सकते हैं तो आप बहुत आसानी से अपने लक्ष्य को हासिल कर लेंगे। चालीस हजार अगर थोड़ा ज्यादा लग रहा है आप तो सत्ताईस हजार पर ले जाइए अपने एसआईपी की रकम को और उसे हर साल दस परसेंट से बढ़ाइए, तब भी आप अपने लक्ष्य को आसानी से हासिल कर लेंगे। तो ये तो रही आपके लक्ष्य और गोल्स की बात। <clears throat> अब रही आपके फंड्स की बात, तो देखिए आपका जो पोर्टफोलियो है कृणाल जी, आपकी एज को देखते हुए मुझे लगता है कि आप अपने पोर्टफोलियो को थोड़ा सा और अग्रेसिव बना सकते हैं। आपके पोर्टफोलियो में काफी ज्यादा लार्ज कैप फ्लेक्सी कैप का टिल्ट है। अगर आप देखें तो आपके पास में एक पैसिव लार्ज कैप फंड है प्रू आईसीआईसीआई निफ्टी 50, और आपके पास में दो फ्लेक्सी कैप फंड्स हैं, पराग पारेख और कैनरा रोबेको, और आपके पास में एक लार्ज एंड मिड भी है। इन तीनों ही में दो फ्लेक्सी और लार्ज एंड मिड में अमूमन जो एलोकेशन है वो लार्ज कैप का ही है। इसमें बहुत छोटा एलोकेशन मिड और स्मॉल में मिल रहा है आपको। तो मूल तरीके से आपका जो पोर्टफोलियो है वो बहुत लार्ज कैप हैवी है। <clears throat> तो मुझे लगता है कि यहाँ आप आ, किसी भी एक फ्लेक्सी कैप को, चाहे तो आप कैनरा रोबेको फ्लेक्सी कैप की इस एस आई पी को रोककर आप यहाँ पर एक एक्टिव या फिर पैसिव मिड कैप फंड का शुमार कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में। तो वहाँ पर आप चाहे तो DSP quality 50 Nifty mid cap 150 index fund का चुनाव कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो के लिए, या फिर आप स्मॉल कैप और मिड कैप में थोड़ा सा अपना जो ओवरऑल जो एलोकेशन है पोर्टफोलियो का उसे आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो स्मॉल कैप के लिए आप टाटा स्मॉल कैप फंड का चुनाव कर सकते हैं, वो भी काफी ठीक रहेगा। तो थोड़ा सा पोर्टफोलियो के टिल्ट को बदलिए, स्कीम में कोई खराबी नहीं है, बट आपकी समय अवधि 10 साल की है, आप थोड़ा सा इसे अग्रेसिव बना सकते हैं और आपका लक्ष्य भी थोड़ा दूर है। तो मेरी राय ये रहेगी कि पोर्टफोलियो के टिल्ट को थोड़ा सा बदल दीजिए, अदरवाइज सब कुछ ठीक है, और एसआईपी की रकम आपको ऑब्वियसली बढ़ानी पड़ेगी।
ओके, चलिए, तो आपके पोर्टफोलियो को लेकर सजेशंस दिए गए हैं, अकॉर्डिंगली आप चेंजेस कर सकते हैं। रुक रहे इसी के साथ एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के उस पार कुछ और क्वेश्चंस को करेंगे शामिल। आप देखते रहिए Your Money. आप देख रहे हैं Your Money, हमारे साथ मोहित गांग मौजूद है अभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए। सवाल लेते हैं कुछ और। एक सवाल हमें ईमेल के थ्रू सुरेंद्र ने भेजा है फरीदाबाद हरियाणा से। इनका सवाल यह है कि फिलहाल इनकी तीस हजार की एसआईपी चल रही है, सत्रह लाख ऑलरेडी इकट्ठा कर चुके हैं पोर्टफोलियो में, पंद्रह से सत्रह साल का विजन है, तीन से चार करोड़ का टारगेट है। पोर्टफोलियो को रिव्यू करवाना चाहते हैं, प्लस गोल पर भी राय लेना चाहते हैं। पोर्टफोलियो इनका मैं क्विकली मेंशन कर दूं, H D F C flexi cap, S B I small cap, D S P flexi cap, Mirae asset large and mid cap, I C I C Pru Nifty fifty index और एक्सिस स्मॉल कैप। छह फंड्स हैं और छह के छह फंड्स में ये फाइव थाउजेंड ईच डाल रहे हैं, इसलिए थर्टी थाउजेंड की एसआईपी है। तो बताइए मोहित, इनके फंड चॉइसेस प्लस इनके गोल पर आपके सजेशंस।
जी दीपाली जी, इससे पहले कि हम इनके सवाल पर आए, जो हमारे पिछले कॉलर थे कृणाल जी, उनके लिए मेरे को एक और बात बोलनी है। शायद मैंने गलती से ये बोल दिया कि फ्लेक्सी और पैसिव इंडेक्स फंड उनके पास है, उनके पास फ्लेक्सी और दो लार्ज एंड मिड कैप थे, इसलिए लार्ज कैप एलोकेशन हैवी था। तो मेरी राय ये थी कि एक फ्लेक्सी और एक लार्ज एंड मिड कैप को वो निकाल कर एक पैसिव इंडेक्स फंड और एक स्मॉल कैप फंड का चुनाव कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा छोटा सा क्लैरिफिकेशन पिछले पोर्टफोलियो पे। अब आते हैं सुरेंद्र जी के पोर्टफोलियो पे। तो सुरेंद्र जी का जो करंट पोर्टफोलियो है वो है सत्रह लाख का। इसे अगर मैं बारह परसेंट की रेट से अज्यूम करूं, और इनके पास अच्छी बात यह है कि इनके पास में समय अवधि काफी लंबी है, ये पंद्रह से सत्रह साल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो इनका करंट पोर्टफोलियो है वो बढ़कर करीब वन पॉइंट वन सिक्स करोड़ के आसपास हो जाएगा। और इनकी जो एसआईपी की रकम है वो भी काफी अच्छी है, तीस हजार की जो रकम है उसे अगर मैं बारह परसेंट की रेट से अज्यूम करूँ तो वो करीब दो करोड़ के आसपास का कॉर्पस बना देगी। तो कुल मिलाकर इनके पास में अ, अ, तीन करोड़ सोलह लाख के आसपास का जो कॉर्पस है वो सत्रह साल में बारह परसेंट की रेट से ये इकट्ठा कर पाएंगे। अ, अगर ये चाहें और अपने सिप को स्टेप अप कर सकते हैं, हर साल दस परसेंट से बढ़ा सकते हैं ये, तो यही कॉर्पस जो है वो बढ़कर चार करोड़ बयासी लाख पर पहुंच जाएगा। तो काफी अच्छा मजबूत कॉर्पस जो है वो अपने लिए खड़ा कर देंगे। एक्चुअली इसी तरह के पोर्टफोलियोज को जब हम देखते हैं और इतनी लंबी अवधि को देखते हैं तभी हमें समझ में आता है कि कंपाउंडिंग का जो बेनिफिट है वो आपको कैसे मिल सकता है एक अच्छे लंबे कॉर्पस के ऊपर में। <clears throat> एक और अच्छी बात इनके पोर्टफोलियो में यह है दीपाली जी कि इन्होंने एक अच्छा पैसिव इंडेक्स फंड ले रखा है, प्रू आईसीआईसीआई निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में ये एसआईपी करते हैं और उसके साथ साथ इन्होंने जो स्कीम के चुनाव किए हैं वो भी बहुत अच्छी, बहुत शानदार स्कीम्स रही हैं, काफी अच्छा प्रदर्शन रहा है उन स्कीम्स का। अ, मेरी एक बस छोटी सी राय यही है कि जो स्कीम्स हैं जैसे H D F C flexi cap हो गया, S B I small cap हो गया, इन सबका जो कॉर्पस है या जो एयूएम है वो बहुत ज्यादा बड़ा है सुरेंद्र जी। तो अभी तक तो स्कीम्स बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं, कुछ साइकिल्स भी ऐसी आई हैं मार्केट की जो इन स्कीम्स के फेवरेबल थी, बट इंक्रीमेंटली अगर आप चाहें तो आप थोड़े अलग फंड्स का चुनाव भी कर सकते हैं। इन फंड्स में बने रहिए, बिल्कुल एलोकेशन को बनाए रखिए, पर अगर आप चाहें तो एक एसआईपी नया जब लगाएं तो आप, अ, अ, एक अच्छे मिड कैप फंड का चुनाव कर सकते हैं। वहां पर आप, अ, DSP Nifty 150 quality index fund ले सकते हैं या फिर एडलवाइज मिड कैप फंड का चुनाव कर सकते हैं और स्मॉल कैप में आप टाटा स्मॉल कैप या फिर प्रू स्मॉल कैप फंड का चुनाव कर सकते हैं। थोड़े मैनेजेबल एयूएम्स हैं तो नए एसआईपीज अपने यहाँ पर लगाइए, पुराने वाले फंड्स बने रहने दीजिए, काफी अच्छा पोर्टफोलियो आपने बनाया है।
ओके, तो थोड़े से बदलाव आपको सजेस्ट किए गए। पहले बात करें आपके गोल की, तो सत्रह सालों में सवा तीन करोड़ के आसपास की राशि आप इकट्ठा कर लेंगे। चार करोड़ आपको इकट्ठा करने हैं तो थोड़ा थोड़ा हर साल अपना एसआईपी अमाउंट इंक्रीज कीजिए, आसानी से कर लेंगे। पोर्टफोलियो को लेकर आपको सजेशन दिया गया है, H D F C flexi cap, S B I small cap से निकलने की सलाह है। एक मिड कैप पैसिव फंड आप ऐड कीजिए अपने पोर्टफोलियो में, कौन सा कर सकते हैं नाम आपको बताया, DSP Nifty 150 quality 50 index fund आप चुन सकते हैं। साथ ही एसबीआई स्मॉल कैप से भी टाटा स्मॉल कैप में स्विच करने की सलाह है। बाकी जो आपके फंड्स हैं वो बेहतर हैं, बने रहिए, बैलेंस डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, बस टाइम टू टाइम अपने पोर्टफोलियो को रिव्यू करते रहिए। तो ये रहा सजेशन आपके पोर्टफोलियो को लेकर। लेकिन चार करोड़ का गोल हासिल करने के लिए आपको एलोकेशन इंक्रीज करना पड़ेगा। हर साल दस परसेंट के आसपास का भी एलोकेशन इंक्रीज करेंगे तो भी अपने गोल को हासिल कर लेंगे। तो ये रही सुरेंद्र के लिए सलाह और इसी के साथ शो को समेटने का भी वक्त है। शुक्रिया मोहित आपका शो में आने के लिए, सभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए। जाते जाते मोहित के टॉप फोर फंड्स आप अपनी स्क्रीन पर एक बार फिर से देख सकते हैं, जो कि उन्होंने शो की शुरुआत में मेंशन भी किए। अगर आपने मिस किए हैं तो नोट कर लीजिए। ICICI Prudential Nifty fifty index fund, Parag Parikh flexi cap, Edelweiss mid cap और टाटा स्मॉल कैप फंड, ये है मोहित के टॉप फोर फंड्स। इसी के साथ Your Money में इतना ही। ब्रेक के बाद भी खबरें जारी है CNBC Awaaz पर। नमस्कार।